आर हेल्थ प्रस्तुत करता है बनस्पति जगत की एक नई जानकारी मित्रों आप सब जानते हैं कि हमारी प्रकृती अन्मोल औशदियों का भंडार है प्रकृती ने निरोग रहने के लिए बहु मूल औशदियों को हमारे आसपास बिखेर रखा है बस जरूरत है इनके लापकारी गुन को जानकर प्रयोग करने की इसी क्रम में मैं आज आपको मीठी नीम के लापकारी गुन के बारे में बताऊंगी इससे पहले अगर आपने हमारा चानल सब्सक्राइब नहीं किया है तो लाल बटन दबाकर अभी सब्सक्राइब कीचे तथा हमसे जुड़े रहने के लिए बेल आइकॉन जरूर दबाईए तो आईए जानते हैं मीठी नीम के गुन कारी मेध्व के बारे में मीठी नीम प्राया उत्तर और दक्षिन भारत में सामान रूप से पाई जाने वाली जाड़ी परिवार का और शदिय पौधा है जिसके पत्तियों का प्रयोग व्यंजन के साथ साथ अनेक रोगों से मुक्ति के लिए भी किया जाता है इसके पत्तों में विटामिन B1, B3, B9 के अतिरिक्त शरीर के लिए महत्वपून तत्व, आईरन, कॉपर, जिंक, फॉस्फोरस, आदी पाए जाते हैं इसके सूखे पत्तों का चून नारियल के तेल में मिलाकर बालों में लगाने से रूसी तथा हेर फॉल में लाब मिलता है साथ ही इसके प्रयोग से बाल काले तथा गने होते हैं इसके सेवन से मुटापा घटता है आखों के लिए तथा डायबिटीज में इसका प्रयोग काफी लाब प्रद है डायरिया में इसके पत्तों को काड़े के रूप में पीने से लाब मिलता है एनिमिया में मीठी नियूं का प्रभाब राम बान जैसा होता है इसके पत्तों को पीज कर लेब बनाकर बालों में लगाने से रूसी खत्म हो जाती है तथा बाल गेरना भी बंद हो जाते हैं इसके साथ ही इसके पत्तियों के नियमित रूप से चवाने से ब्लड प्रेशर की समस्या में सुधार होता है इसके अतिरिक्त इसके पत्तों को उबालकर पीने से आफ तथा पेचस की समस्या भी दूर हो जाती है नैत्र जोती की समस्या में इसकी पत्तियों का चून दो ग्राम रोज सेवन करने से लाब मिलता है इतना ही नहीं इसके प्रयोग से यौन रोन तथा एक्जिमा में भी लाब मिलता है एक्जिमा में इसके पत्तों को पीस कर लेप लगाना काफी लाब दायक होता है तो आज बस इतना ही फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ नमस्कार